लटेस्ट वीडियो पाने के लिए पाउर प्लांट गुरी जी को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नमस्त दस्तो स्वागत है आपको मेरा यूट्यूब चैनल पाउर प्लांट गुरी जी में आज हम लोगों देखेंगे एच्पी डोजिंग बॉयलर ड्रम में क्यूं किया जाता है साथ में देखेंगे बॉयलर वाटर में फस्पेट हाईडाव क्या चीज है तो ये सारे चीज़ सब जानने के लिए वीडियो को स्कीप ना करके एंड तक देखते रहिए ट्राइ सोडियोम फस्पेट को बॉयलर ड्रम में एच्पी डोजिंग के तोर से यूज किया जाता है ट्राइ सोडियोम फस्पेट को सटकटली टी एस टी यानि के टी स्टान्ट फर ट्राइ एस स्टान्ट फर सोडियोम पी स्टान्ट पर फस्पेट कहा जाता है Trisodium Phosphate का Chemical Formula है Na3PO4 Trisodium Phosphate boiler का water में pH को boost up करता है तास में boiler का water में जो calcium और magnesium salt है उसका साथ reaction करके slows formation करता है boiler का drum में उसी slows को हम लोगों CBD के माध्यम से blow down देते हैं जिसको बोलता है continuous blow down चलिए भी देख लेते हैं कि Trisodium Phosphate कैसे reaction करता है water के साथ में Trisodium Phosphate plus water जब reaction करेंगे तब Disodium Phosphate plus sodium hydroxide formation होगा sodium hydroxide जो है pH boost up करता है Trisodium Phosphate water में जो presence है calcium sulfate उसका साथ reaction करके sodium sulfate plus calcium phosphate source create करेंगा यह वाला equation देख लीजिए उसी तरह Trisodium Phosphate magnesium sulfate के साथ reaction करके sodium sulfate plus magnesium phosphate जो slow है उसको create करता है simple सा diagram है जिसमें मैं बताया हूँ कि boiler का drum में Trisodium Phosphate क्या काम करता है ना pH boost up करता है और remove करता है magnesium and calcium salts अभी हम लोगों देखेंगे कि Phosphate hideout क्या चीज है ना जो Trisodium Phosphate है वो बहुत अच्छा काम करता है 270 degree से लेके 340 degree Celsius के अंदर में अगर तो temperature में कुछ भी गड़बड़ी हुई तो Phosphate hideout यानि कि Phosphate अधूर्श्य हो जाता है जान लेते हैं hideout क्या है Trisodium Phosphate boiler का water से अधूर्श्य हो जाएगा जब आप boiler का load यानि कि steam generation को बढ़ाएंगे यानि कि heat को जदा देंगे boiler में अधूर्श्य होके boiler का tube में deposit होगा जब boiler का evaporation यानि कि steam generation कम होगा तब Trisodium Phosphate जो deposit हुआ होगा वो फिर से dissolve होगा boiler के water में Phosphate जो है वो boiler के load और heat के हिसाफ से कम बेशी होते रहता है तो इसलिए Phosphate कम हो जाना उसको सोच के आपका घबे जाएगा मत कि आपका Phosphate कहां गया बोलके वो कहीं पर deposit हुआ होगा फिर से recovery हो जाएगा जब आपका load घटेगा आपकान को easily समझने के लिए एक टो simple सा में बनाया हूँ इसको देखिए ध्यान से जब load increasing होगा तब pH increasing होगा और Phosphate decrease होगा उसी तरह जब boiler का load decrease होगा pH decrease होगा और Phosphate जो है वो increase होना चालू हो जाएगा Phosphate hideout जो है वो बहुत important process है क्योंकि ये water chemistry को पूरा बिगार देता है boiler का क्योंकि ये deposit होके corrosion create करता है tubes में ये boiler में ज़्यादा Phosphate dozing मत कीजिए पहले boiler का जो load है उसको decrease कीजिए फिर उसका बाद Phosphate measure करके जाके dozing कीजिए अचा करता हूँ दोस्तो इस वीडियो में आपको कुछ नया चीज सिखने के लिए मिला होगा अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो इसको like और share कीजिए अगर आप मेरे चनल में नया आया है तो इस चनल को subscribe कीजिए धेर सरे टेकनिकल वीडियो पाने के लिए तो रहता हूँ दोस्तो ठेंक्यू बावाई फिर मिलेंगे अगले वीडियो में